हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो आज मैं आप लोगों के लिए क्लास नाइन्थ की मैथ से एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 8 डिस्कस करूंगा। आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कीजिए और दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर 8 है हमारे पास, find three different irrational numbers between the rational numbers five over seven and nine over eleven. तो बेसिकली ये five over seven, nine over eleven है, ये रेशनल नंबर्स है। सबसे पहले क्या करेंगे, इनको डिवाइड करेंगे। तो जो फाइव ओवर सेवन है, फाइव अंदर हो जाएगा और सेवन बाहर हो जाएगा, ठीक है। तो इसको डिवाइड करने के लिए सबसे पहले डेसिमल लगाएंगे तो ये फिफ्टी हो जाएगा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, रिमेनिंग कितना वन, डेसिमल लगा हुआ जीरो बढ़ जाएगा, सेवन वन जा सेवन। तो हम चाहें इसको आगे भी डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन हमें बस इतने से काम चल जाएगा, तो मैं आगे डिवीजन नहीं कर रहा हूँ। इसी प्रकार से हम नाइन ओवर इलेवन को जब डिवाइड करेंगे तो नाइन को डिवाइड करेंगे इलेवन से, ठीक है। तो यहाँ पर जब जीरो लगा करके डेसिमल लगाएंगे तो ये हो जाएगा नाइन्टी। तो इलेवन एट जा कितना होगा, इलेवन एट जा एटी एट, रिमेनिंग हो जाएगा टू। फिर यहाँ पर डेसिमल लगा हुआ है तो जीरो बढ़ा देंगे। अब इसे कितनी बार ले जा सकते हैं, इलेवन वन जा इलेवन। तो इसको भी हम आगे नहीं करेंगे, इतना हमारे लिए सफिशियंट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें सॉल्यूशन वी हैव, तो देखो यहाँ पर five over seven is equal to कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट सेवन वन। और अगर आप देखो ये नाइन अपान इलेवन, तो इसका आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट एट वन, ठीक है। तो ये हमारे पास दोनों नंबर आ गए। मैं अभी इसका डिवीजन हटा देता हूं। अब देखो क्वेश्चन ने कहा क्या था, क्वेश्चन ने ये कहा था कि इन दोनों रेशनल नंबर के बीच में कोई तीन irrational नंबर बताओ। तो irrational नंबर वो होते हैं जिनका डेसिमल एक्सपेंशन जो होता है वो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग होता है। तो आपको अपनी तरफ से एग्जाम्पल बताने पड़ेंगे। हाँ, आपको बस इतना ध्यान रखना है कि वो 0.71 से बड़ा होना चाहिए और 0.81 से छोटा होना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर देखो जो हमारा पहला नंबर है, पहले यहाँ पे लिख लेंगे थ्री डिफरेंट irrational numbers are, ठीक। मान लो कि आप ये 0.71 है तो यहाँ पर लिखो 0.72, इसके बाद 0 लगा दो, फिर 72, फिर 0 0, फिर 72, फिर डबल जीरो, ऐसे करके कोई एक डिजिट जो है उसको बढ़ाते जाओ। जैसे जीरो यहाँ पर हमने एक बार लिखा, फिर दो बार लिखेंगे, फिर तीन बार लिखेंगे, अगली बार चार बार लिखेंगे। तो इस प्रकार से कोई एक डिजिट को अगर आप बढ़ाते जाओगे तो ये बन जाएगा हमारा।
इसी प्रकार से हम अगला लिख सकते हैं zero point seven four one zero one zero zero one zero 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 one zero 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 zero, ऐसे करके हम लिखते जाएंगे और हमारा क्या इरेशनल बनता जाएगा। मान लो आपने जो अगला लिया वो लिया zero point seven eight one two one one two one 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 two one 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 two. तो आप यहाँ पर देख रहे हो जो एक है उसकी जो डिजिट है वो बढ़ाई जा रही है। जैसे कि यहाँ पर वन, यहाँ पर दो बार वन, यहाँ पर तीन बार वन, यहाँ पर चार बार वन, अगली बार में कितना आएगा, पांच बार वन आएगा। तो इस प्रकार से संख्या चलती रहेगी, खत्म नहीं होगी। तो ये कुछ हमारे irrational नंबर के एग्जाम्पल हैं जो five upon seven, nine upon eleven के बीच में आएंगे। और आप अपने मन से कोई दूसरा भी लिख सकते हो, जरूरी नहीं है कि यही आप भी लिखो। तो ये हमारा आंसर हो गया। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए thank you class.